नमस्ते डियर Viewers, आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे types of waves. जैसा कि पिछले वीडियो में हम लोगों ने देखा कि wave motion क्या होता है, है ना। किसी भी मीडियम में अगर एनर्जी ट्रांसमिट करना है तो वो एनर्जी कौन-कौन से कंडीशन को सेटिस्फाई करे, है ना, उस पर चर्चा किया। waves जो है one dimensional, two dimensional, three dimensional हो सकता है, इस पर चर्चा किया। एक बेसिक रिलेशनशिप देखा वहां पर और कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स की बात की wave motion के रिगार्डिंग, है ना। तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे प्यारे Viewers, देखेंगे कि भैया, अ, waves के टाइप्स, है ना, टाइप्स की बात करेंगे। प्यारे Viewers, बेसिकली हम लोगों ने waves को यहाँ पर क्या किया है कि दो तरीके से क्लासिफाई किया है। एक तो मीडियम के बेसिस पर और दूसरा जो मीडियम में पार्टिकल्स वाइब्रेट करता है ना, ऑसिलेट करता है ना, उसके बेसिस पर, है ना। तो जब हम लोग waves को मीडियम के बेसिस पर क्लासिफाई करेंगे तो वो दो हिस्से में डिवाइड होता है, एक होता है mechanical waves और एक होता है non mechanical waves. ओके, उसी प्रकार मेरे प्यारे Viewers, जब हम लोग मीडियम में जो पार्टिकल्स होता है, है ना, वो जो वाइब्रेट करता है टू एंड फ्रो, ठीक है, या आप कह सकते हो मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स, उसके बेसिस पर जब हम लोग क्लासिफाई करेंगे waves को तो वो फिर दो हिस्से में डिवाइड होता है। एक को कहते हैं longitudinal waves और एक को transverse wave. Basically two types of waves में आपको longitudinal waves और transverse waves ही देखने होते हैं, but we can cover it all. Okay, तो पहले क्या करेंगे प्यारे Viewers, ए को देखेंगे और फिर बी को, ठीक है। तो चलिए समझते हैं कि भैया मैकेनिकल वेव क्या होता है, non mechanical वेव क्या होता है, है ना। सो, यहां पर हम लोगों ने ये सारी चीजें लिख करके रखा है, ठीक है। सो बेसिकली प्यारे Viewers, जो मीडियम है, ठीक है, जो मीडियम है, मान लीजिए कि ये कोई मीडियम है, ठीक ना, यहां पर लगा दिए वाइब्रेटर, तो भैया यहां से क्या होगा, वेव प्रोड्यूस होगा कुछ इस प्रकार से, है ना। तो ये जो वेव है ये, ये क्या कर रहा है, किसी मीडियम में प्रोपेगेट कर रहा है, है ना। बट मेरे प्यारे Viewers, कुछ वैसे भी waves होते हैं, है ना, जिनको मीडियम की आवश्यकता ही नहीं पड़ती है, है ना, वो वैक्यूम में भी ट्रेवल कर लेते हैं, जैसे कि लाइट waves, है ना, समझ पा रहे हैं, जैसे कि लाइट waves. लेकिन मान लीजिए आप चांद पर खड़े हैं और चांद से अगर आप आवाज़ लगाएंगे पृथ्वी तक तो वो आवाज़ पहुंचेगा ही नहीं, क्योंकि वहां पर क्या है, वैक्यूम है। और जो आवाज़ है, जो साउंड waves है, इसको प्रोपगेट करने के लिए मीडियम की आवश्यकता पड़ती है, लेकिन लाइट waves को प्रोपगेट करने के लिए मीडियम की आवश्यकता नहीं पड़ती। इसलिए मेरे प्यारे Viewers, वैसे बहुत सारे waves हैं, है ना, जिनको हम लोग को क्लासिफाई करना पड़ता है मीडियम के बेसिस पर। So on the basis of medium we can classify waves as mechanical waves and non mechanical waves. Okay, तो mechanical waves प्यारे Viewers वैसे waves होते हैं जिनको मीडियम की आवश्यकता पड़ती है, है ना, प्रोपगेट करने के लिए, एनर्जी और मोमेंटम को एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसमिट करने के लिए उनको क्या कर, उनको क्या करना होता है, एक मीडियम की आवश्यकता होती है, है ना। वो क्या करता है, मीडियम के थ्रू ही प्रोपगेट करता है वैसे waves, mechanical waves. Okay, अगर आप इसके एग्जाम्पल्स की बात करो तो mechanical waves में आपका साउंड waves आ जाएगा। साउंड waves को क्या चाहिए, मीडियम की आवश्यकता होती है, है ना। जैसा कि हम लोगों ने एग्जाम्पल दिया, अगर आप स्पेस में जाकर के चिल्लाइएगा तो आपको आवाज़ ही नहीं सुनाई देगा, है ना। मान लीजिए कि आप कोई स्पेस में है, एक आदमी यहाँ है, एक आदमी यहाँ है, आप यहाँ से आवाज़ लगाइएगा तो इसको सुनाई नहीं देगा, क्योंकि यहाँ तो वैक्यूम है और वैक्यूम में साउंड waves ट्रैवल नहीं कर सकता। साउंड वेव को तो मीडियम की आवश्यकता है, है ना। So sound wave is basically a mechanical wave, है ना, which needs medium to propagate. Okay, this is the first type. Second type है non mechanical wave. प्यारे Viewers, नॉन मैकेनिकल वैसे waves होते हैं, है ना, non mechanical waves बेसिकली वैसे waves होते हैं जिनको मीडियम की आवश्यकता नहीं पड़ती है। जैसे कि हम लोगों ने कहा लाइट वेव, है ना, सूरज से जो रोशनी आता है, है ना, वो किसी मीडियम की उसको जरूरत नहीं है, वो डायरेक्ट पहुंच जा रहा है, है ना। So basically non mechanical waves are those waves which do not need any medium for their propagation, है ना। अब non mechanical waves में हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक waves ले सकते हैं, है ना, कॉस्मिक रेज ले सकते हैं, है ना। ये सब जो है non mechanical waves हैं। ओके, इनके अलावा एक और तरह का वेव होता है जिसको हम लोग कहते हैं मैटर waves, जो जनरली क्वांटम मैकेनिक्स में प्रयोग होता है, है ना, प्रॉपर्टीज ऑफ पार्टिकल्स वगैरह का स्टडी करने के लिए, है ना। सो समझ पा रहे हैं मैकेनिकल वेव क्या है और नॉन मैकेनिकल वेव है क्या है, है ना। प्यारे Viewers, एक चीज़ ध्यान रखिएगा, mechanical waves को हम लोग इलास्टिक waves भी कहते हैं। क्या कहते हैं? इलास्टिक waves भी कहते हैं। इलास्टिक waves क्यों? क्योंकि मेरे प्यारे Viewers, मैकेनिकल वेव को चाहिए मीडियम प्रोपगेट करने के लिए, और किसी भी मीडियम में जब वेव प्रोपगेट करेगी तो वो मीडियम दो कंडीशंस, है ना, सेटिस्फाई करता है बेसिकली। एक तो वो मीडियम इलास्टिक होगा, थोड़ा ना मोड़ा इलास्टिक होगा ही होगा, साथ ही साथ उसको कुछ ना कुछ उसके पास इनर्शिया होना चाहिए ताकि वो कुछ एनर्जी स्टोर कर सके। ओके, सो इसी चीज़ के कारण mechanical waves को इलास्टिक waves भी कहते हैं। ओके, तो यहाँ पर प्यारे Viewers हम लोगों ने मैकेनिकल non mechanical वेव के डेफिनेशन को लिखा, एक बार इसको देख लेते हैं। Waves which require medium for their propagation are called mechanical, है ना, waves. It can also be called as elastic waves because elasticity and inertia plays an important role for their propagation, है ना, क्योंकि प्रोपगेशन के लिए इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इलास्टिसिटी और इनर्शिया। इसको पिछली वीडियो में हम लोगों ने डिस्कस किया था, है ना, क्यों इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब अगर मेरे प्यारे Viewers, अगर आप mechanical waves के एग्जाम्पल्स की बात करते हैं तो जैसे कि यहाँ पर हम लोगों ने लिखा है waves on strings and spring, है ना, जो स्ट्रिंग में जो वेव बनता है, स्प्रिंग में जो वेव बनता है, वो जनरली mechanical waves है। आपने देखा होगा, आप ये ले लीजिए स्प्रिंग, उसको प्रेस कीजिए, स्प्रिंग जो है ना कंप्रेशंस और रेरिफैक्शंस के फॉर्म में क्या करता है, स्प्रिंग में वेव प्रोपगेट करता है, कंप्रेशंस और रेरिफैक्शंस के फॉर्म में, है ना, अर्थात longitudinal waves के तरह से वहां पर प्रोपगेशन होता है waves का।
लेकिन वहीं अगर आप एक स्ट्रिंग की बात करते हैं तो स्ट्रिंग में क्या होता है, आप ऐसे झटका दीजिए ना, आप देखिएगा इस प्रकार से ट्रांसवर्स वेव उसमें बनता है। सो बेसिकली waves जो स्ट्रिंग पर होते हैं और स्प्रिंग पर होते हैं, है ना, ये क्या है, mechanical waves है, क्योंकि ये एक प्रकार के मीडियम में प्रोड्यूस हो रहे हैं, है ना। चलिए दूसरा टाइप क्या है, non mechanical wave. यहां पर लिखा है हम लोगों ने waves which do not require any medium for their propagation are called non mechanical waves, जैसे कि light waves, electromagnetic waves, okay. और जैसे कि हम लोगों ने कहा एक और टाइप का वेव होता है मैटर वेव, जो क्वांटम मैकेनिक्स में प्रयोग होता है, तो उसकी वहां बात की जाएगी। ओके, सो ये तो पहला ए वाला हिस्सा समझ गए हम लोग। अब आते हैं दूसरे हिस्से में, जिसको, है ना, जिसको हम लोग बेसिकली मूवमेंट ऑफ पार्टिकल्स, है ना, in the medium, okay, of the medium भी कह सकते हैं। मीडियम के अंदर जो पार्टिकल्स है वो टू एंड फ्रो वाइब्रेट करता है अपने ही पोजीशन पर। ओके, तो इस मूवमेंट के बेसिस पर waves को हम लोगों ने फिर से दो पार्ट में क्लासिफाई कर दिया भैया, एक longitudinal waves और एक transverse waves. ओके, अब longitudinal waves क्या होता है? देखिए मेरे प्यारे Viewers, longitudinal waves ऐसा waves है जिसमें जो पार्टिकल होता है ना वो वेव के डायरेक्शन में ही वाइब्रेट कर रहा होता है। बेसिकली मान लीजिए अगर वेव इस डायरेक्शन में मूव कर रहा है, प्रोपेगेट कर रहा है, तो जो पार्टिकल है वो भी इसी डायरेक्शन में वाइब्रेट करेगा, to and fro, to and fro, इस प्रकार से, ठीक है। और ट्रांसवर्स वेव ऐसा waves होता है जिसमें जो पार्टिकल्स होता है ना मीडियम का, वो बेसिकली वेव के डायरेक्शन से परपेंडिकुलर डायरेक्शन अर्थात राइट एंगल्स पर वाइब्रेट करता है। जैसे मान लीजिए अगर वेव इस डायरेक्शन में है तो पार्टिकल इस डायरेक्शन में वाइब्रेट, माफ कीजिएगा टेढ़ा हो गया थोड़ा, इसको राइट एंगल पर रखना है, ओके, इस तरह से परपेंडिकुलरली वाइब्रेट करेगा, उसको transverse waves कहते हैं। ओके, transverse waves जो है प्यारे Viewers कुछ इस प्रकार का होता है, इस प्रकार का, ठीक है, जहां पर ये ऊपर वाले को हम लोग कहते हैं क्रिस्ट और नीचे वाले को कहते हैं ट्रफ। ओके, और longitudinal waves प्यारे Viewers कंप्रेशंस और रेरिफैक्शंस के फॉर्म में ट्रेवल करता है। कैसे फॉर्म करता है, माफ कीजिएगा, कैसे प्रोपेगेट करता है, कंप्रेशंस और रेरिफैक्शंस के फॉर्म में, ठीक है। So basically on the movement of particles of the medium हम लोग waves को दो हिस्से में डिवाइड कर रहे हैं, क्लासीफाई कर रहे हैं, एक longitudinal waves और एक transverse waves. अब थोड़ा लॉन्गिट्यूडनल और ट्रांसवर्स वेव की भी डेफिनेशन की थोड़ी सी चर्चा कर ली जाए। हम लोगों ने लिखा है कि waves in which particles of the medium vibrate at right angles, okay, to the direction in which wave propagates are called transverse wave. जैसा कि हम लोगों ने कहा ट्रांसवर्स वेव के लिए जिस डायरेक्शन में वेव का मोशन होता है उसके राइट एंगल्स पर अर्थात परपेंडिकुलरली जो पार्टिकल्स है मीडियम का वो वाइब्रेट करता है, उसको ट्रांसवर्स वेव कहते हैं। जैसे कि वाटर waves, है ना। मान लीजिए कि कोई पॉन्ड है, आपने क्या किया, पॉन्ड में फेंक दिया कस के पत्थर, तो आप देखोगे वहां से जहां पर आपने पत्थर फेंका है वहां से कुछ इस प्रकार से आपको waves निकलता हुआ दिखेगा, those are transverse wave, क्योंकि उसमें एक क्रिस्ट है और एक ट्रफ है, ठीक है। और फिर waves इन स्ट्रिंग, स्ट्रिंग में जो वेव होता है वो भी transverse वेव होता है, है ना।
समझ पा रहे हैं? ट्रांसवर्स वेव होता है जो स्ट्रिंग में, जैसे मान लीजिए कोई स्ट्रिंग है, आपने कस के झटका दे दिया तो उसमें जो वेव बनता है वो भी ट्रांसवर्स वेव ही बनता है, ठीक है। longitudinal Wave के लिए यहाँ पर डेफिनेशन लिखा है हम लोगों ने, longitudinal waves are those waves in which the particles of the medium vibrate along the direction of propagation of wave. Okay, जिस डायरेक्शन में वेव रहता है ना, उसी डायरेक्शन में हमारा जो पार्टिकल्स का मीडियम, माफ कीजिएगा, मीडियम का जो पार्टिकल्स है वो वाइब्रेट करता है। जैसे कि एग्जांपल में साउंड वेव ले लीजिए, waves इन ए स्प्रिंग ले लीजिए। स्प्रिंग है, आप कस कैसे कंप्रेस करेंगे तो आप देखेंगे वेव भी इसी डायरेक्शन में होगा, है ना, और पार्टिकल्स इसी डायरेक्शन में वाइब्रेट करेगा। ओके, स्प्रिंग है नहीं, नहीं तो आपको हम लोग करके दिखाते। Okay, so these are the basically types of waves, है ना, जितना हम लोगों को यहाँ पर पढ़ना है। वैसे छोटा सा एक रिव्यू लेना है types of waves का, बट हम लोगों ने थोड़ा सा इसे डिटेल्स में समझा। ओके प्यारे व्यूअर्स, अब थोड़ा सा एक कॉमन थिंग की हम लोग बात करेंगे। आपने देखा अभी क्या देखा आपने? आपने देखा कि भैया जो एग्जाम्पल हम लोग को transverse waves में मिल रहा है वही एग्जाम्पल हम लोग को mechanical waves में भी मिल रहा था, है ना। यहाँ पर हम लोगों ने ए और बी को लिख के रखा है। देखिए थोड़ा सा समझिए, यहाँ पर ये है आपका बी वाला हिस्सा, दैट इज पार्टिकल्स के बेसिस पर ट्रांसवर्स वेव और longitudinal Wave का। यहाँ पर जो हिस्सा है ये आपका मैकेनिकल और non mechanical waves का है। mechanical waves में आपने देखा था waves on string and spring, है ना। तो आप देखिए स्प्रिंग में जो waves बनता है वो होता longitudinal waves है, है ना, लेकिन चूंकि वो एक मीडियम में मतलब स्प्रिंग में बन रहा है इसलिए वो मैकेनिकल वेव है, है ना। उसी प्रकार waves ऑन स्ट्रिंग की बात करें तो वो क्या है, वो भी एक मीडियम मतलब एक स्ट्रिंग में बन रहा है, लेकिन वहां पर वो कंप्रे-, माफ कीजिएगा, वो क्रिस्टोट्रफ के फॉर्म में बनता है, इसलिए वो ट्रांसवर्स वेव है। ओके, जैसे transverse Wave में हम लोगों ने वाटर waves की बात की। वाटर waves क्या है, ट्रांसवर्स वेव है, लेकिन वो एक मीडियम में प्रोड्यूस हो रहा है, इसलिए हम लोग उसको मैकेनिकल वेव कह सकते हैं। ओके, समझ पा रहे हैं? सो मेरे प्यारे व्यूअर्स, आशा आप ये चीज़ भी समझ गए होंगे। ओके, एक कॉमन फैक्टर था ये। तो चलिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, और wave motion का जो पूरा playlist है उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो प्लीज़ एक बार चेक कीजिए, मे बी वीडियोस आपके लिए हेल्पफुल हो। और अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी डाउट है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए ताकि हम लोग आपका डाउट को क्लियर कर सके। ओके, और अगर आपको लगता है कि हमसे कुछ मिस्टेक हो गया है या ये चीज़, ये चीज़ यहाँ पर सही नहीं है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए ताकि हम लोग इसको आगे से सुधार कर सकें।